इमारतें तबाह, लुहांस्क में भी हमले तेज, मारियोपुल पर बड़ा अटैक। यूक्रेन में रूस के हमले अब और भी तेज हो गए हैं। रूस ने दावा किया है कि मारियोपुल पर पूरी तरह से कब्जा हो गया है, लेकिन अमेरिका सहित सभी नेटो देश यूक्रेन को हथियार सहित हर संभव मदद भी कर रहे हैं। यही वजह है कि रूस को यूक्रेनी सेना भी चुनौती दे रही। ज़ेलेंस्की के जाबाज लगातार रूस के खिलाफ मजबूती से डटे हुए हैं। हर वार का पलटवार हो रहा है। यही वजह है कि अब रूस बार बार परमाणु हमले की धमकी दे रहा है। ज़ेलेंस्की की सेना के हौसले का अंदाजा इसी तस्वीर से लगाया जा सकता है, जिसमें यूक्रेन के मिसाइल रूसी टैंक को तबाह कर रहे हैं। ज़ेलेंस्की किसी भी कीमत पर झुकने को तैयार नहीं है। वे अपनी सेना के हौसले बढ़ा रहे हैं। ज़ेलेंस्की यूक्रेन को एकजुट कर रूस के खिलाफ एक लंबी लड़ाई के लिए तैयार कर रहे हैं। यूक्रेन के विदेश मंत्री का साफ साफ कहना है कि पुतिन को अपनी हार का अंदाजा हो चुका है। ज़ेलेंस्की को अपनी सेना की ताकत पर पूरा भरोसा है। यही वजह है कि पुतिन युद्ध के 7 दिन बाद भी यूक्रेन पर कब्जा नहीं कर पाए हैं। 15,000 रूसी सैनिकों की मौत, रूस के 2,000 सैन्य वाहन तबाह, 530 रूसी टैंक तबाह करने का दावा, रूस के 60 हेलीकॉप्टर तबाह। इन दावों को अगर सच मान लिया जाए तो हम ये कह सकते हैं कि इस युद्ध में रूस को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। यूक्रेन का दावा है कि खार्किव में रूस के लड़ाकू विमान को ढेर कर दिया गया है। तस्वीरें बता रही हैं कि यूक्रेनी सेना ने रूसी लड़ाकू विमान को मार गिराया है।
Балаклейский район.
जैसे जैसे युद्ध आगे बढ़ रहा है, पुतिन की बेचैनी भी बढ़ रही है। पूरी दुनिया को यह डर सता रहा है कि कहीं तीसरा विश्व युद्ध ना हो जाए, कहीं राष्ट्रपति पुतिन एटमी हथियार का इस्तेमाल ना कर दें।
तीसरे विश्व युद्ध का खतरा वास्तविक है। खतरा गंभीर है, ये वास्तविक है। आप इसे कम करके नहीं आंक सकते। नेटो देश प्रॉक्सी तौर पर युद्ध में शामिल हैं। केवल युद्ध में शामिल नहीं होने का पश्चिमी देश दिखावा कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से पश्चिमी देश यूक्रेन को हथियारों की सप्लाई कर रहे हैं, उससे साफ होता है कि नेटो के सहयोगी रूस के खिलाफ जंग का हिस्सा है।
मॉस्कोवा जहाज के डूबने के बाद से ही पुतिन काफी गुस्से में हैं। वो हर हाल में दक्षिण यूक्रेन पर कब्जा चाहते हैं। मारियापुल, ओडेशा सहित दक्षिणी यूक्रेन पर हमले ये बताते हैं कि पुतिन यूक्रेन को पूरी तरह से बंदरगाहों से अलग कर देना चाहते हैं ताकि यूक्रेन अपनी बुनियादी जरूरतों के लिए रूस पर निर्भर हो जाए। रूसी पत्रकारों पर हमले को लेकर रूस ने यूक्रेन और ज़ेलेंस्की को घेरा है। रूस ने आरोप लगाया है कि यूक्रेन रूसी पत्रकारों पर हमले की प्लानिंग कर रहा है। रूस और यूक्रेन का युद्ध ऐसे मोड़ पर आ चुका है जिसमें यह कहना बहुत मुश्किल है कि आखिर जीत होगी किसकी।
यूक्रेन पर रूस के हमलों को 2 महीने पूरे हो चुके हैं, लेकिन यूक्रेन पर रूस के हमलों में कोई कमी नहीं आई है। रूस लगातार यूक्रेन के शहरों पर भारी बमबारी करने में जुटा हुआ है, जबकि दूसरी तरफ पश्चिमी देश यूक्रेन के साथ खड़े होने का दावा कर रहे हैं और यूक्रेन को हथियार के साथ साथ दूसरी मदद भी दी जा रही है। यही वजह है कि ज़ेलेंस्की ने इस युद्ध में रूस के कभी नहीं जीतने का दावा भी कर दिया।
यूक्रेन पर रूस के हमले तेज, कई शहरों पर रूस की भारी बमबारी, भारी बमबारी से यूक्रेन में तबाही। यूक्रेन पर रूस के हमलों को 2 महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है, लेकिन रूस के हमले कम होने की जगह पर लगातार तेज हो रहे हैं। रूस के हमलों से यूक्रेन के शहरों में भारी तबाही की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। यूक्रेन की कई इमारतें खंडर में तब्दील हो गई हैं, तो कई इमारतों पर हमलों की वजह से अब भी आग की लपटें उठ रही हैं। यूक्रेन की सेना इन इलाकों में राहत और बचाव के काम में भी जुटी है, लेकिन रूस के बढ़ते हमलों से यूक्रेन के नागरिकों की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। लगातार हमले एक एक करके शहरों को बर्बाद करते जा रहे हैं और रूस रुकने का नाम नहीं ले रहा है। रूस ने बदला हमले का तरीका, यूक्रेन के पलटवार से बदली रणनीति, यूक्रेनी सेना को मुंहतोड़ जवाब देने की तैयारी। यूक्रेन में युद्ध शुरू होने के बाद से ही रूस की सेना को अनुमान से ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा। यूक्रेन ने दावा किया कि उसने रूस के कई सैनिकों को मार गिराया, जबकि रूस के टैंकों और लड़ाकू विमानों को गिराने की भी कई तस्वीरें दुनिया के सामने आई, जिसके बाद अब रूस की सेना यूक्रेन में ऐसे हथियार लेकर पहुंच गई है जिनकी मदद से वो सीधे यूक्रेन के सैनिकों को निशाना बनाने में जुटी हुई है। इस तरह के हमलों का रूस की तरफ से एक वीडियो भी जारी किया गया। इस वीडियो में रूस का एक जवान गाड़ी में छिपकर यूक्रेनी सैनिकों के ठिकाने के पास पहुंच गया और फिर उनके ठिकाने की सटीक जानकारी जुटाने की कोशिश करता दिखाई दिया। और जैसे ही उनको ठिकाने की जानकारी हुई, उन्होंने गाड़ी में लगी हुई मिसाइल से निशाना साधा और थोड़ी ही देर में हमला कर दिया। रूस के इस दो तरफा वार की वजह से यूक्रेन में हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। यूक्रेन के एक शहर से सामने आई तस्वीरों में रूस के सैनिक बख्तरबंद गाड़ियों में सवार होकर घूमते हुए दिखाई दिए, जबकि पूरे शहर में हमलों की वजह से धुआं उठता हुआ दिखा। कई ऊंची ऊंची इमारतें बर्बाद दिखाई दी, जबकि सड़कों पर भी मलबा बिखरा हुआ दिखाई दिया। हमलों के बीच ज़ेलेंस्की का बड़ा दावा, रूस किसी हाल में जीत नहीं पाएगा। एक तरफ रूस के यूक्रेन पर हमले तेज हो रहे हैं तो दूसरी तरफ ज़ेलेंस्की झुकने को तैयार नहीं है। ज़ेलेंस्की ने एक बार फिर बड़ा बयान देते हुए रूस के इस युद्ध में नहीं जीतने का दावा कर दिया।
Усьому вільному світу може забирати у своїх людей все, що могло би розвивати саму Росію, і направляти цей потенціал на те, щоб знищувати життя сусідів. Але уроки історії добре відомі. Якщо збираєшся будувати тисячолітній рейх, програєш. Якщо збираєшся знищити сусідів, програєш.
ज़ेलेंस्की यही नहीं रुके, उन्होंने यूक्रेन के नागरिकों से भी रूस के सैनिकों से लड़ने की अपील की और उन्हें आगे बढ़ने से रोकने के लिए हर कदम उठाने को कहा।
Про те, коли і що може стати перемогою для України. На це питання одночасно і є, і немає простої відповіді. Коли буде перемога, її відчує кожен. Коли настане мир, його побачить кожен. Але щоб це сталося і сталося швидше, ми повинні думати не про те, коли і що це буде. Ми повинні думати кожного дня про те, як зробити.
ज़ेलेंस्की का यह बयान ऐसे वक्त पर सामने आया जब एक दिन पहले अमेरिका के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री ने kyiv में ज़ेलेंस्की से मुलाकात की थी। इस मुलाकात में भी यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने अमेरिका से हथियारों की मांग की और अमेरिका की तरफ से भी यूक्रेन को मदद देने का भरोसा दिया गया। अमेरिका की तरफ से मिले भरोसे के बाद ज़ेलेंस्की ने अपने सैनिकों के साथ साथ यूक्रेन के नागरिकों की भी हौसला अफजाई की और इस युद्ध में एकजुटता और यूक्रेन के और मजबूत होकर उभरने का दावा कर दिया।
महायुद्ध में रूस का पलड़ा भले ही भारी पड़ता दिख रहा हो, लेकिन यूक्रेन का पलटवार भी तेज हो गया है। यूक्रेन की सेना ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें Skif anti tank guided missile से हमला किया गया और इस हमले में खार्किव में रूसी टैंक तबाह हुआ है, जिसकी तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। दरअसल ये कहा जा रहा था शुरुआत से ही कि रूस इस युद्ध में यूक्रेन पर भारी पड़ेगा, ऐसा होता हुआ नजर भी आता है, लेकिन यूक्रेन का पलटवार भी कम तेज नहीं है। यूक्रेन की सेना लगातार बीते दिनों से देखिए आप एक एक कर वीडियो जारी कर रही है जो बता रही है कि किस तरह से उसकी कई एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स ने बहुत ज्यादा नुकसान रूसी सैनिकों को पहुंचाया है। और इस हमले में यह कहा जा रहा है कि खार्किव में रूसी टैंक को तबाह किया गया है और बाकायदा यूक्रेन की सेना की तरफ से जब इस तरह के दावे किए जा रहे हैं तो साथ ही वीडियो भी लगाए जा रहे हैं, यानी कि भेजे जा रहे हैं, ताकि इस बात से लगातार रूस को भी बड़ा झटका हो रहा है, ये बात साबित की जाए। इस बीच खबर यह है कि रूस ने भी एक दावा किया है। रूस ने कहा है कि यूक्रेन के 87 सैन्य ठिकानों पर उसने हमला किया है और ऐसे में 500 सैनिक ऐसे हैं यूक्रेन के जो इस हमले में मारे गए हैं। तो ये देर रात हमला किया गया, रूस के रक्षा मंत्रालय की तरफ से ये कहा गया है और इसमें बताया गया कि 87 ऐसे ठिकाने हैं यूक्रेन के सैनिक जहां से लगातार बमबाजी कर रहे थे, हमला कर रहे थे, जवाबी कार्रवाई कर रहे थे। उसमें रूस ने रात में हमला किया है जिसमें 500 के करीब यूक्रेन के सैनिक मारे।